चुनाओ आज चरम पर पहुँच चुका है स्वाभाई गुरूप से जो देश के दुस्मन हैं वे चुनाओ के दोरान मोदी जी के पक्स में जो माहोल है इस माहोल को खराब करने का भरसक प्रियास करेंगे कुछ चीचे हैं जो देखने लायक हैं और जिसको पुरे देश के लोगों को वास्तों में समझना चाहिए कि कैसे पाकिस्तान से राहुल गांधी को प्रोजेक्ट करने का प्रियास कर रहा है यह चीजे दिखती हैं कि पाकिस्तान सरकार का पूरु मंत्री जो बेस्रमी के साथ पुलवामा की घटना का समर्थन करता है वो अब यक्ति राहुल गांधी को सपोर्ट कर रहा हो राहुल गांधी को लेकर के प्रफुलित हो रहा हो यह चीजें दिखाती हैं कि कॉंग्रेस का हाथ देश के दुस्मनों का साथ यानि चीजें दिखती हैं कि मोदी जी जीतेंगे तो भारत में दिपावली होगी लेकिन अगर कॉंग्रेस कहीं पे सफलता प्राप्त कर रही है तो पाकिस्तान उससे परफुलित हो रहा है देश की जनता को इन बयानों से अवेर होना चाहिए और समझना चाहिए कि इसके पीछे बारत बिरोधी ताक्तों की मनसाएं क्या है भारत के प्रति सर्म कह सकते हैं कि पूर में कॉंग्रेस का चुकि बहुत अलगावादी शक्तियों से यह हम कैसे तो कुछ ना कुछ समर्थान उनको कहीं ना कहीं से रहा इसी वज़े से आज पाकिस्तान से इस तरीके के बयान आए देखें कॉंग्रेस आजादी के बाद अपने मार्ग से भटक गई उसने अपने स्वार्थ के लिए पहले देश का विभाजन किया फिर अपने राजनितिक स्वार्थ के लिए वहा देश के अंदर जिस प्रकार की तुष्टिकर्ण की नीतियों को उसने आगे बढ़ाया था तुस्टी करण की नीतियों का दुस्पेणाम था कि देश के अंदर अलगावाद और उग्रवाद चरम पर पोँचा कॉंग्रेस सरकार की भरस्ट नीतियों के करण देश के अंदर नकसल बाद भी तेजी के साथ पहला था वा तो मोदी जी पिसले दस वर्स के अंदर जो उन्होंने कारे किये हैं उसके कारण आतंगबाद नकसल बाद और उग्रवाद को नियंतित किया जा सका है और एक जो सकारात्मक माहूल देश के अंदर बना है विकास का माहूल बना है गरीब कल्यानकरी योजनाओं के बारे में बहत्तर माहूल बना है और प्रतेक अंतिम पैदान पर बैठे वे बेक्तिकोबी सासन की योजना का लाम मिला है स्वाभाई ग्रूप से आम जन्मानस का रुजहान इन सभी बातों को लेकर के मोदी जी के पक्स में हैं मोदी जी के समर्थन में हैं और हमें विश्वास है कि कॉंग्रेस की विभाजनकारी तुष्टी करण की नीतियों से देश की जन्ता कॉंग्रेस और इंडी गढ़वंदन को जोड़दार जवाब दे करके उनकी मंदसाओं पर पानी फेरने का काम करेगी और मोदी जी के नित्रतों में भारती जन्ता पार्टी और एंडी प्रचंड बहुमत के साथ फिर से देश के अंदर सरकार बनाएगे